बार्तिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्षर श्रिमान अमिज शाजी मन्च पर विराजमान बार्तिय जनता पार्टी के सभी वरिष्ट साथी कारकर्ता भाईयों और बहनों आपको और देश सवास्यों को होली के पावन परवकी अनेक अनेक शुपका मनाएं भारत में हर त्योहार इस बात का संदेश लेके आता है हमें बार बार समरन कराता है चाहे वे व्यक्ति के जीवन में हो समाज के जीवन में हो रास्ट के जीवन में हो बुराईयों को परास्ट करते हुए अच्छाईयों पर बल देते हुए आगे बढ़ने की सीख हमारे हर उत्सव हमें देते है ये होली का पावन पर्व भी हमारे भीतर अगर कोई कमिया है समाज जीवन में अगर कोई कमिया है रास्ट जीवन में अगर कोई कमिया है उन्हें परास्ट करते हुए आगे बढ़ने का संकल्प रहते रहना चाहिए हर त्योहार में इस संकल्प को दोहराना चाहिए और होली का पावन परवभी हम सब को वो शक्ति दे सवासो करोर देश सवासियों को शक्ति दे ताकि हम अच्छाईयों को ले करके मानवजात के कल्यान के काम के लिए आगे बढ़ते चले साथियों लोग तंत्रबे चुनाव सरकारे बनाने का तो काम होते ही है लेकिन लोग तंत्र में चुनाव एक लोग शिक्षन का महापर्व होता है लोग तंत्र के प्रती प्रतिबद्धता और अधिक गहरी होती जाए लोग तंत्र के प्रती सामान्य मानवी का विस्वास सिर्फ मतदान तक सिमित न रहे राष्ट निर्मान में उसकी भागीदारी बढ़ती चले भारत जैसे देश के लिए बहुत आवशक है जिस प्रकार से हमारे देश में मतदान का प्रतीशत बढ़ रहा है उत्सा उमंग के साथ लोग तंत्र के इस परवकों मनाने में राजनितिक दलों के सिवाई भी लोग जूड़ते चले जा रहे हैं मैं इसे लोग तंत्र की द्रश्टी से एक सुप संकेत मानता हूँ और जब कभी कबार विजय होने के अनेक कारण होते हैं लेकिन अकल्पनिया भारी मतदान के बाद अकल्पनिया भारी विजय होता है वो पॉलिटिकल पंडितों के लिए विचार करने के लिए मजबूर कर रहा है मैं कल भी कुछ पॉलिटिकल पंडितों को सुन रहा था आज मी मैं कुछ पढ़ रहा था इस देश में इमोशनल इश्यूज पर चुनावों पर देव भी दिखाई दिये हैं चुनाव के उपर उसका प्रभाव भी दिखाई दिया है लेकिन इमोशनल इश्यूज के सिवाए विकाँ से कठीन से कठीन मुद्दा होता है चुनाव का बहुत मुश्किल मुद्दा होता है सब राजनितिक दल पिछले पचास साल से इन मुद्दों को लेकर के जाने से कतराते रहे हैं और कभी उप्योग भी किया है तो एक फासिंग रिमार के रुप में किया है इस चुनाव का उस द्रस्टी से भी मुल्यांकन होना बहुत जरूरी है कि इमोशनल इश्यू न होने के बावजूद भी इतना भारी मत्दान होना विकास के मुद्वे पर देश का गरीब से गरीब व्यक्ती भी मत्दान के लिए आगे आना एक नए हिंदुस्तान के दर्शन हो रहे हैं मुझे और मैं इन पाथ राज्यों के चुनाव को और विशेश कर उसमें उत्तरपदेश जो कि भारत को दिशा देने की ताकत देने की प्रेणा देने की सरवाधिक शम्ता रखता है इतना बड़ा प्रदेश है वहाँ जब चुनाव के नतीज़ा हैं तब इन पाथ राज्यों के चुनाव को नए हिंदुस्तान की एक नई नीव के रूप में देख रहा न्यू इंडिया 65-35 साल से कम उमर के नव जबानों के सपनों का न्यू इंडिया अभूत परवरुप से जागरुप महिला समूहों का सपनों का न्यू इंडिया ऐसा न्यू इंडिया जो देश के गरीबों में कुछ पाने की इच्छा के बजाए कुछ करने की इच्छा के लिए अउसर के लिए खोज यह अपने आप में एक बहुत बड़ा बदलाव है देश का गरीबी आप कुछ दे दो आप मुझे अच्छे लगोगे इस मानसिक्ता को छोड़ चुका है गरीब कहता है मैं अपने बलबुते पर आगे जाना चाहता हूँ आप मेरे लिए अउसर उपलब्द करा दीजिए महनत मैं करूंगा यह न्यू इंडिया की नीव है और इसलिए इस चुनाम है कौन जीता कौन हारा हमने किसको परास किया किसको क्या किया मैं इस दाइरे में सोचने वालों में से नहीं चुनाव विजय भार्टिये जनता पार्टी के लिए जनता जनार्दन का एक प्रवीत्र आदेश होता है आदेश और मैं आदेश पर बल देता हूँ और हमें उस आदेश को पुर्ण करने के लिए इश्वर ने हमें जितनी शमता दिये है उसका पूरा उप्योग करते हुए निरंतर कोशिस करते रहना चाहिए ताकि हम जनता जनार्दन की आशा आकांशाओं को पुर्ण करने में अपने आपको करके दिखाने की दिशा में सफल पाएं बिजय पैड़ भी हमें सिखाता है पाउधे भी हमें सिखाते हैं कोई भी पैड़ कितना भी उचा क्यों न हो लेकिन जैसे ही फल लगते हैं वो जुकने लग जाता है प्रकुती हमें प्रेणा देती हैं आजब भारतिय जनता पार्टी के इस वटबुक्ष पर विजय रूपी फल लगे हैं तो हम भारतिय जनता पार्टी का सबसे ज़्यादा जुकने का जिम्मा बनता है अधीक नम्र बनने का जिम्मा बनता है सत्त ये पदकी लोशोभा का हिस्सा नहीं होती है सत्त सेवा करने का एक आउसर होती है इस बात को लेके हमें चलना हमने कई बार विजय प्राप्त किये हैं चार-चार पीडियां इस काम के लिए खब गई है अटल जी, अद्वानी जी, कुशाभाव, जना कृष्ण मुर्ती जी अंगिनत लोग जिनोंने अपने जीवन को अपनी जवानी को इस विचार को बीच के रूप में हिंदुस्तान के कोने कोने में बोने के लिए अपना पसीना बाहाया है तब जाकर के वटवरुक्ष बना लक्षाओं भी काहरे करताओं ने अखंड एक निष्ट पुर्शार्थ किया है उसी का नतीजा है कि आज जनता जनारदन की आशा आकांख्षाओं के हम प्रतिक बने हैं और इसलिए गत्पता साथ साल तक निरंतर इस पार्टी के लिए तपस्या करने वाले उन सब के सपनों के अनुकुल हमें अधिक्तम कार्य करते हुए जन सामन्य की सेवा कर दिये इस चुनाओं के नतीजे हमारे लिए एक एमोशनल इश्यू भी है इसलिए है कि यह वर्ष पंडित दिंदयल उपाध्याईजी की जन्मशती का वर्ष और पंडित दिंदयल उपाध्याईज उत्तर प्रदेश भी कभी उनकी कर्मभूमी रहा था ऐसे महापुरुष की जन्मशती के समाए इतने बड़े आशिरवाध हमें दिंदयल उपाध्याईजी का अंतियुदय का जो आदेश है चिंतन है गरीबों का कल्याईज गरीब गरीब में सामर्थ मैं देख पाता हूँ मैं देश के गरीबों की शक्ति को पहचान पाता हूँ और रास के भविश के दिरवाण में जितना जादा गरीबों को आउसर मिलेगा उतना जादा देश तेजगती से आगे बढ़ेगा गरीब अगर सिक्षित होगा तो समाज को जादा परणाम देगा गरीब को अगर कार का आउसर मिला तो देश के लिए जादा करके दिखाएगा और इस देश की सबसे बड़ी ताकत वो हमारे देश का गरीब है कभी कभी आज मद्यमबर्ग के लोगों को जादा बोज जहिलना पड़ता है कर भी मद्यमबर्ग को जादा देना पड़ता है नियमों का पानन भी मद्यमबर्ग को जादा करना पड़ता है समाज की सब मर्यादाओं का पानज भी मद्यमबर को करना पड़ता है सारे आर्थिक बोज भी कॉंटम के रुप से देखें तो सबसे ज़्यादा मद्यमबर का व्यक्ति बहन करता है उस पर यह बोज कम होना चाहिए मद्यमबर पर जो यह मद्यमबर पर जो बोज रहता है और उसके कानन उसके पाफ शमता भी है तेज़ गरती से जाने के लिए उसको किसी की मदद जरूरत नहीं है सिरब वो इतना ही चाहता है कि रुकावटे दूर हो वो दोड़ करके कुछ करने के लिए शमता रखता है एक बार देश के गरीब के अंदर खुद का बोज उठाने की ताकत आ जाएगी इस देश के मद्यमबर का बोज पूरी तरह हड़ जाएगा अर्थ सास्तर के इस रूप को मैं न्यू इंडिया में अनुभव कर रहा हूँ और एक मार देश के गरीब की ताकत देश के मद्यमबर के सपने इनको अगर मिला ले तो इस देश को दुनिया में नई उचाईयों पर ले जाने से कोई रोक नहीं सकते और इसलिए भाईयों भेनों जितने भी चुना हुए हमारे देश में लगातार भारतिये जनता पार्टी का समर्थन बढ़ता गया है विजय आत्रा लगातार आगे चल रही है हिंदुस्तान के हर खेत्र में भारतिये जनता पार्टी ने पहले से अच्छा करके दिखाया है और इसलिए हमारी पार्टी के राष्टिय अद्ध्यश्य सिमान अमिच साहजी और उनके साथ संगठन का कार्य संभालने वाली केंद्रिय टीम राज्यों की टीम लक्षावरी कार करता इस विजय यात्रा के ये शभागी है उनको बहुत बहुत बढ़ाई देते अमिज भाई ने पार्टी के अद्ध्य रूप में सदस्यता के अभियान के द्वारा पूरे विश्व में सबसे बड़ी लोक्तांतिक पार्टी के रुप में भार्टी ये जन्ता पार्टी को पहुंचा दिए चुनाओ जीतना एक बात है लेकिन लोक्तांतिक गंग से समाज के हर तप्पे में भारत के हर भूबाग पर भार्टी ये जन्ता पार्टी को पहुंचाना ये भी लोक्तंत्र की एक बहुत बड़ी सेवा है और हम समने भी गर्व के साथ दुनिया में जहां जाए वहाँ दुनिया में जिसे भी मिलने का मोका मिले उन्हें सीनातान के कहना चाहिए कि हम उस पार्टी के सदसे हैं जो विश्व में सबसे बड़ा संगठन है जनसंग कहो भारतिय जरता पार्टी कहो उसकी पूरी विजय आत्रा में सबसे अधीक जनसंख्या की सेवा करने का आज अवसर भारतिय जरता पार्टी को उपलब्द हुआ है केंद्र के द्वारा भी राज्यों के द्वारा भी और स्थानिय स्वाराज निकायों के द्वारा भी ये अपने आप में भारतिय जरता पार्टी की विजय यात्रा के इतिहास में एक स्वर्निम समय है ये स्वर्निम समय है और इस स्वर्निम समय को अचानक प्राप्त नहीं हुआ है हालात के कारण अचार नहीं मिल गया है कठोर परिशम से त्याग तपस्यरिया से सार्व जनिक जीवन की मर्यादाओं का पालन करते हुए लक्षावदी लोकों ने चार-चार पीड़ी तक अखंड एक नईस्ट पुर्शार्ट करके आज यहां हम पहुँचे हैं हम लोगों को सौगायद में कभी कुछ नहीं मिला और हमें इसका जीला सिक्वा भी नहीं है क्योंकि हम समाज के लिए कुछ करना चाते देश के लिए कुछ करना चाते इस संकल्प के साथ निकले हुए लोग भाईयों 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 देश के सामने चुनाव केंद्रित सपनों की बर्शा हमने बहुत देखी है हम सवासो करोर देश सवासियों को साथ ले करके न्यू इंडिया को सफलता पुर्वक आगे बढ़़ाना चाहते हैं एक पहला भुकाम हमारे सामने है दो हजार बाईस मैं चुनाव के हिसाब किताब से चलने वाला इंसान नहीं हूँ आप पहले से मैं कह साथ हूँ मेरे दिमाग में सवासो करोर हिंडुस्तानियों का हिंडुस्तान है सबासो करोर देश सबासी दो हजार बाइस भारत की आजादी के 75 साल होंगे 75 साल में जो भी आत्रा चली है जिस रूप में चली है जिसको भी सोवा करने का मोका मिला हर किसे ने अपने अपने तरीके से की है और हम इस बात को कभी नकारते भी नहीं है जिस सरकार को अफसर मिला उसने काम किया है जिस प्रदान मंतरी को अफसर मिला उसने काम किया जिस मुख्य मंतरी को अफसर मिला उन्होंने काम किया हर एक के काम को हम स्विकार करते हैं आदर करते हैं लेकिन दो हजार बाइस बारत की आज़ादी के 75 साल हमारे पांच 5 साल का वक्त है अगर समा सो करोर देश वासी पांच 5 साल अपने व्यक्ति के जिवन में एक संकल्प हर वर्ष संगर्षन के जिवन में हर वर्ष एक नया संकल्प जिस हिकाई में काम करते हैं उस हिकाई में एक नया संकल्प 2022 तक उसको पूरा करके रहेंगे अगर देश में ये मूड बन जाए तो ये देश पीछे नहीं रहेगा मैं भी सबाब दिलाता हूं और इसको बन्ल मिला है चुनाव नतीजों से 2022 के भारत के सपनों को पूरा करने के लिए 700 कोर और देश वाचियों में एक विकास का जो अंदोलन पैदा करना है इस सपनों के लिए कुछ करक गुजरने की एक जो तैयारी करनी है माहौल बनाना है हर इंसान को जोड़ना है उसको बन्ल लेने का काम इन पाँच राज्जों के चुनाव नतीजों नतीजों ने किया है और इसले भाईयो भेनो मैं सबसे पहले इन पाँचों राज्जों के मसदाताओं का रिदय पुर्वक बहुत पहुत अभिनंदन करता हूँ और मैं इन पाँचों राज्जों के मसदाताओं को विस्वाद दिलाता हूँ कि भारतिये जनता पार्टी पर आपने जो भरोसा रखा है भारतिय जन्ता पार्टी के कायर करता हो के पास जो बरोसा रखा है मैं आपको विस्थवाद जलाता हूँ वो ऐसे ऐसे चहरे चुन करके आए हैं जिन को शायद कभी किसे ने टीवी पर भी देखा नहीं होगा ऐसे ऐसे चहरे चुन करके आपने वेजे हैं जो कभी अख़बार की लकिरों में भी कभी उनको स्थान मिला है का नहीं मिला है मैं नहीं जानता है लेकिन उसके बाउदूद भी आपने भरोसा रखा है हो सकता है हमारे लोगों का अनुपव कम होगा हो सकता है हमारी पहचान व्यापक नहीं होगी लेकिन इन पाँचों राज्यों को मैं भरोसा देता हूँ कि हमारी ये साथी आपकी आशा आकांशाओं को पूर्ण करने में कोई कमी नहीं रखेंगे नहीं चीज शिखने पड़ेगे तो सिखेंगे अच्छे इरादे से करेंगे अच्छा करने का भरपूर प्रयास करेंगे भाई यो बहनो आज हम जिन सपनों को लेकर के चल रहे हैं तब मैं आज फिर एक बार स्परन दिलाना चाहता हूँ इसी याराश्व का रोड पर 2014 में यही वरिष्ट टीम मंच पर बैठी थी और भारती जनता पार्टी का संकल्प पत्र जो पुलिटिकल फील में गोशना पत्र कहते हैं भारती जनता पार्टी उसे संकल्प पत्र मानती हैं उसका जब देश की जनता के सामने प्रस्तूत करने का अवसर था उस दिन मैंने एक बात कही थी खर कुछ चीज़े ऐसी होती हैं कि उस समय पर समझ नहीं पाते हैं लोग उनकी सिमा रहती हैं या समझना चाहते नहीं हैं तो मैंने उस दिन जो कहा था उसको बहुत गलत अर्थ में लिया गया था और इतना गलत कर दिया गया था कि कोई दुबारा बोलने की हिम्मत न करे लेकिन आज जब सरकार को ढ़ाई साल से ज़्यादा समय हो गया है एक प्रकार से पांच साल के कारकार के बिच पड़ाव पर हम खड़े हैं तब मैं सबा सो करोर देश वासियों के सामने मेरी ही उस बात को दौराने की हिम्मत करता हूँ तीन बाते मैंने कही थी और उस पर से गलत करने का कोई कारण नहीं था लेकिन करने वालों ने किया था एक मैंने कहा था कि हम नए हैं हमारा अनुभो भी कम था क्योंकि कभी संसद भी के सदर से भी नहीं रहे थे लेकिन संकल को पत्र रखते समय मैंने कहा था कि हम मनुष्य कोई भी हैं गलती कर सकता है तो मैंने कहा था हमसे गलती हो सकती है लेकिन गलत इरादे से कोई काम नहीं करेंगे दूसरी बात मैंने कही थी हम परिश्रम की पराकास्था करेंगे परिश्रम की पराकास्था करेंगे यह मैंने दूसरा देश को बादा किया था और तीसरा मैंने कहा था हम जो कुछ भी करेंगे परामानिक्ता के साथ करेंगे मुझे खुशी है साथियो के यह एक ऐसा प्रधान मंत्री है जिस पर यह पुछा जाता है कि इतना काम क्यों करते हो करेंगे